Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बेहतरीन, एक नंबर, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सको। ठीक है, काम की बात यह है कि आज अपने को पढ़ना है Liverworts और Mosses के बारे में। ठीक है, देखिए क्या होता है, मेरी बात को ध्यान से समझना कि bryophytes को हम दो भागों में डिवाइड करते हैं, एक होते हैं Liverworts, एक होते हैं Mosses. ठीक है, bryophytes का जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स हमने लास्ट क्लास में खत्म कर लिया था। बहुत सारे जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स थे, रिवीजन में इसलिए नहीं करा रही हूँ क्योंकि इन सब में अभी उन जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स का हम लोग इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो Liverworts जो चिपका के जिए, Mosses जो सर उठा के जिए, तो सर झुका के जी लिवरवर्ट है, सर उठा के जिए वो है Mosses. तो ब्रायोफाइटों में जो ऐसा करा रहे, चिपका रहे सब सरफेस से, वो होते हैं Liverworts, और जो सर थोड़ा सा उठा के जिए वो होते हैं आपके, बताइए क्या, वो होते हैं आपके that Mosses. ठीक है, इसमें कोई टेंशन, कोई परेशानी नहीं ना, आगे बढ़े हम लोग इसमें। तो Liverworts के बारे में हम लोग आज शुरू करने वाले हैं, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, नहीं तो फिर आप बोलोगे कि बताया नहीं, समझाया नहीं और ऐसा, अरे कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, आ, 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 आ। चलिए देखते हैं, देखिए देखिए लिवरवर्ट। चलिए, तो सर जो चिपका के जिए, ठीक है, सर जो क्या करके जिए, सर जो चिपका के जिए वो होता है लिवरवर्ट। और अगर कोई सर चिपका के जीता है तो उसकी बॉडी होती है थाइलॉइड और लीफी। लीफी दिख भी सकती है, लीफी नहीं भी दिख सकती है, डिपेंड करता है कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, कोई दिक्कत इसमें? ठीक, तो इसकी बॉडी लीफी दिख भी सकती है और लीफी नहीं भी दिख सकती है, बस ये याद रखना कि ऐसे चिपकी रहेगी कहीं भी पाई जाएगी तो। ठीक है, नाउ रिप्रोडक्शन के बारे में हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा। चलो आ जाओ, यहाँ पे लिख रही हूं मैं, यहाँ पे लिखूं, यहाँ पे लिखती हूँ, नहीं यहाँ पे तो जगह नहीं है, यहीं पे लिखती हूँ। चलो देखो, रिप्रोडक्शन दिख रहा है, विजिबल है। रिप्रोडक्शन भैया ऐसा है कि इनमें दोनों प्रकार का होता है। किस कलर से लिखूं? हम्म, एक होता है एसेक्सुअल और एक होता है सेक्सुअल, दो प्रकार का रिप्रोडक्शन है। ठीक है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के इसमें दो मोड्स होते हैं, एक होता है गैमा कप, गैमा के थ्रू, ठीक, और दूसरा होता है फ्रैगमेंटेशन के थ्रू, फ्रैगमेंटेशन। ठीक, ओके। Now sexual reproduction, archegonium, and by the antheridium. अब समझें, अब हमें Liverworts में इन दोनों चीजों के बारे में सबसे पहले बात करनी है, ठीक है। सो रिप्रोडक्शन जो है इनका एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों हो सकता है, ठीक। Fragmentation and formation of gamete से हम करेंगे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और आर्किगोनियम और उगोनी, आर्किगोनियम एंड एंथ्रीडियम जो है मतलब फीमेल एग को और, अ, that and जो आपका मेल स्पर्म लाइक स्ट्रक्चर है जो कि एंड, uh, आपका एंथ्रीडियम बना रहा है उसको फ्यूज करवाना है, it is a sexual reproduction. तो sex organs are antheridia and archegonium. Fertilization, ठीक है, आप ध्यान से समझेंगे। देखो फर्टिलाइजेशन तो पूरे bryophytes का कॉमन ही है, इसमें कोई टेंशन तो है नहीं, ये मैं रब कर रही हूँ, अब ध्यान से समझना। अ, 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 फर्टिलाइजेशन में आ गए हम लोग। गेमा, गेमा कप मैं आपको बताना चाहती थी, where is the gemma cup. सबसे पहले हम बात करेंगे, ये गेमा कप आपको दिखाई दे रहा है, it is the, uh, mode of asexual reproduction. बिल्कुल ध्यान समझना, जेम्यूल फॉर्मेशन और गेमा कप इन दोनों में अंतर होता है। जेम्यूल फॉर्मेशन जो है ये एक मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है, एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है into the fungus, but gemma cup जो है ये बनता है इनटू द bryophytes, ठीक है। गेमा कप जो होते हैं दीज आर द ग्रीन, ठीक है, these are the green multicellular, ठीक है, लीफी ग्रीन मल्टीसेल्यूलर लीफी, ठीक है, स्ट्रक्चर होते हैं, स्ट्रक्चर, ठीक। ये जिस स्ट्रक्चर पे आपको दिखाई देते हैं उसे आप कहते हैं गेमा कप। क्या कहते हैं भैया मेरे? गेमा कप। तो अब आपने ध्यान से समझना है जो मैं कह रही हूं। देखो क्या होता है कि गेमा जो होते हैं ये इनके थैलस में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। Thallus is what? It is a gametophyte, ठीक है, मेल थैलस फीमेल थैलस, तो thallus it is, it is a gametophyte, ठीक है। अब इनके अंदर ऐसे उभरे उभरे कुछ स्ट्रक्चर बनते हैं, इस उभरे उभरे स्ट्रक्चर को हम कहते हैं गेमा कप। गेमा कप के अंदर कुछ उभरे उभरी संरचनाएं बनती हैं जो कि ग्रीन होती हैं, मल्टी सेलुलर होती हैं, लीफी होती हैं, ठीक है। और उसके बाद ये डिटैच जाती हैं और एक नया थैलस जन्म देती हैं ब्रायोफाइटा का, ठीक है। तो अगर आप इस स्ट्रक्चर को निकाल के देखें तो आपको वो कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। गेमा कप जो गेमाज होते हैं, जेमा जेमी कुछ भी कह दो, तो गेमाज के अंदर होते हैं स्टोरेज मटेरियल। क्या होता है स्टोरेज मटेरियल? जैसे ऑयल, थोड़ा सा ये लीफी होता है, धसा हुआ होता है, मतलब इसमें नॉच होते हैं, और स्टॉक जिससे ये गेमा कप से अटैच रहता है। फिर से सुने, gemma cup is a leafy multicellular और ग्रीन कलर स्ट्रक्चर, ठीक है, bud like structure located onto the उभरा हुआ structure present onto the thallus which is also called as gametophyte.
इसके अंदर इस छोटे छोटे ऐसे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम गैमा कहते हैं। समय आता है तो ये गैमा डिटैच हो जाते हैं और जिस सबस्ट्रेटम में गिर जाते हैं और फिर से एक थैलस लाइक बॉडी बना लेते हैं। ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का पार्ट नहीं होता, ये जेम्यूल गैमा फॉर्मेशन है, जेम्यूल फंगस, ठीक है। नाउ फ्रेगमेंटेशन से भी ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। बॉडी का कोई हिस्सा कटकर अलग हो जाए, बॉडी का कोई हिस्सा कट के अलग हो जाए, जहां पर ये गिरे थैलस का कोई हिस्सा, क्योंकि इनकी बॉडी थैलॉइड है, इसमें आपको बहुत ज़्यादा कुछ डिफ्रेंसिएशन देखने के मिलेगा नहीं, क्योंकि ये बॉडी चिपकी रहती सबस्ट्रेटम से, तो इसमें आपको कोई बहुत ज़्यादा जो है डिफ्रेंसिएशन देखने के लिए नहीं मिलेगा। इसमें जो है बॉडी का एक पार्ट कट कर ज़मीन में गिर जाएगा और एक नई बॉडी एक नए थैलस को, एक नए गैमेटोफाइट ऑफ द लिवरवर्ट को जन्म देगा। So there are two methods of the asexual reproduction present into the liverwort. Number one is the fragmentation and number two is the gemma formation. ठीक है, ये एक्सप्लेन कर दिया मैंने, ठीक है। नाउ फर्टिलाइजेशन के लिए, ठीक है, फर्टिलाइजेशन के लिए इनके पास क्या पाया जाता है? इनके पास they have that antheridia and archegonia. Antheridia जिस स्ट्रक्चर में होता है उसको कहते हैं एंथ्रीडियोफोर। अब आपको मैं इसके थोड़े से सेक्स ऑर्गन्स के बारे में बताती हूँ, ध्यान से समझना। इनके सेक्स ऑर्गन में ना थोड़ा सा शेप में डिफरेंस होता है। जैसे कैसे देखते हैं हम लोग, जो आर्कीगोनियम होता है वो कुछ इस शेप का होता है, ठीक है, जबकि एंथ्रीडियम जो होता है वो कुछ इस शेप का होता है, ठीक है। आर्कीगोनियम में इस जगह से ये, इस जगह से ये ऐसे ऐसे जगह होते हैं, ओके, और एंथ्रीडिया जो होता है वो ऐसा होता है, नो नॉट एग्जैक्टली ऐसा, ठीक। तो आपको थोड़ा सा इसके स्ट्रक्चर में डिफरेंस दिखाई देगा, मैं भी इसके बारे में पढ़ा रही हूँ, टेंशन नहीं लो। देखो bryophytes में, bryophytes के Liverworts में आपने एक स्ट्रक्चर देखना है, कैसा देखना है? देखो Liverworts जो होते हैं वो डॉर्सोवेंट्रली फ्लैट होते हैं, चिपके हुए दिखाई देते हैं। इनमें आपको कुछ उभरी हुई संरचनाएं दिखाई दे रही हैं, ठीक है। अब ध्यान से समझना, इसमें हमेशा जो मेल होता है, मेल कहाँ होता है? मेल होता है थोड़ा सा, मेल होता है नीचे, मतलब फीमेल होती है नीचे और मेल होता है ऊपर, ठीक है। आ, मैं आपको और दिखाती हूँ कैसे। हाँ तो सॉरी, फीमेल होती है नीचे, मेल होता है ऊपर, सही बोला था मैंने, आई डोंट नो, या सुधार लेना, ठीक है। तो इसमें फीमेल होती है नीचे, पत्ती नुमा संरचनाएं हैं, राइजॉइड से किसी सबस्ट्रेट से अटैच है। इसमें जो फीमेल होती है वो होती है थोड़ा नीचे की ओर और मेल होता है ऊपर की ओर, ठीक है। अब क्या करेंगे, जैसे ही मेल क्या प्रोड्यूस करेगा, स्पर्म प्रोड्यूस करेगा। स्पर्म पानी के माध्यम से उड़ता हुआ जाएगा और फीमेल के अंदर घुस जाएगा और फर्टिलाइज कर लेगा। तो यहाँ पर पतली फिल्म ऑफ वाटर भी रहेगा, तो कोई टेंशन नहीं है मेरे बच्चों, कोई टेंशन नहीं। फीमेल कहाँ है? ऊपर की ओर। मेल कहाँ है? नीचे की ओर। अब थोड़ा सा भी पानी रहेगा तो मेल मोटाइल होकर जाएगा और फीमेल के अंदर घुस जाएगा और फर्टिलाइज करके जाइगोट बना लेगा। पर इसमें जो फीमेल रहती है, ठीक है, हालांकि ऐसा थोड़ा सा उभरा हुआ दिखाया गया है, फीमेल जो आर्कीगोनिया रहता है वो एक स्टॉक्ड स्ट्रक्चर में, एक डंडी नुमा संरचना में रहता है, जिसे आप कहते हैं आर्कीगोनियम फोर, ठीक है। फीमेल और मेल दोनों डंडी नुमा संरचनाओं में रहते हैं, ठीक है। फीमेल जिस डंडी के ऊपर लगी रहती है उसे कहते हैं आर्कीगोनियोफोर, जबकि मेल जिस डंडी के ऊपर लगा रहता है उसे कहते हैं एंथ्रीडियोगोनोफोर, ठीक है। इसमें आपको कप लाइक स्ट्रक्चर देखो, ब्लैक ब्लैक दिखा रहे हैं, it is called as gemma cup, ठीक है। राइजॉइड इज अ स्ट्रक्चर जिससे ये सबस्ट्रेट से अटैच होता है। नाउ ये वाला पार्ट हो गया क्या? हाँ। सो सेक्स ऑर्गन समझ में आया, formation of zygote which develop into the embryo, embryo develop into the sporophyte. इनके स्पोरोफाइट के बारे में पढ़ते हैं। इनका जो स्पोरोफाइट होता है वो फूट सीटा और कैप्सूल में डिवाइड होता है। अभी हमने इसके पहले वाले लेक्चर में डायग्राम, बॉडी फूट सीटा कैप्सूल में डिवाइडेड होती है, इसका डायग्राम हमने लास्ट ब्रायोफाइटा के लेक्चर में देखा था, पर एग्जैक्टली वो डायग्राम मॉस का डायग्राम है। Liverworts के डायग्राम में क्या ही देखोगे बेटा, देख लो ध्यान से कि ये वाला पार्ट जहां से राइजॉइड जुड़ा होता है, it is a foot, this is the seta and this is the capsule. पर कैप्सूल में Mosses और लिवरवर्ट के कैप्सूल में अंतर होता है। अगर मैं आपको दिखाऊं ये वाला, look at this structure, this is the structure of the moss, this is the structure of the moss, okay, ये स्ट्रक्चर है मॉस का, ठीक। नाउ मॉस के ऊपर आपको कैप्सूल में ऐसे calyptra, the capsule is called as calyptra, calyptra एक स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर कैप्सूल पाया जाता है। कैप्सूल के ऊपर ढक्कन होता है जिसे हम कहते हैं ओपरकुलम। ऐसा कोई भी ढक्कन जो है वो नहीं पाया जाता इनटू द लिवरवर्ट। लिवरवर्ट में कैप्सूल के ऊपर ढक्कन नहीं होता है। इवन कैप्सूल में कुछ दांत लाइक संरचनाएं होती हैं जो कि स्पोर डिस्पर्सल में मदद करती हैं। ऐसी कोई भी दांत लाइक संरचनाएं लिवरवर्ट में नहीं होती जबकि Mosses में होती हैं। ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद कैप्सूल में मदर सेल पाई जाती है। ये जो मदर सेल होती है, there are so many mother cell, पर हर मदर सेल में अभी डिवीजन नहीं शुरू होगा। आ, कुछ मदर सेल्स में डिवीजन शुरू होगा क्योंकि सारी काम कर रही हो ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो उनमें डिफ्रेंसिएशन होगा, देन डिफ्रेंसिएशन होने के बाद ये हैप्लॉइड स्पोर प्रोड्यूस करेंगे। स्पोर्स जो होंगे वो जर्मिनेट होंगे। किसके ऊपर जर्मिनेट होंगे? गैमीटोफाइट के ऊपर जनरेट होंगे, फीमेल गैमीटोफाइट के ऊपर जर्मिनेट होंगे, फूड सीटा और कैप्सूल में कन्वर्ट होंगे, और उसके बाद जो है फूड सीटा और कैप्सूल में कन्वर्ट होंगे। देन उसके बाद आगे की प्रोसेस चलेगी। तो कुल मिला के क्या होगा, कैप्सूल से शुरू करते हैं। कैप्सूल में मदर सेल है, सीधे इतना लंबा मत जाओ। कैप्सूल में मदर सेल होती है, मदर सेल डिवाइड होती है, डिवाइड होकर स्पोर बनाती है, खत्म बात, ठीक है। पर हर मदर सेल डिवाइड हो ये ज़रूरी नहीं है, कुछ कुछ मदर सेल ही डिवाइड होती है, क्योंकि हर मदर सेल एक्टिव हो ये ज़रूरी नहीं है। स्पोर जमीन जमीन में गिरता है और मेल और फीमेल फिर से गैमेटोफाइट बन जाते हैं, ठीक है। पहली वाली लाइन भूल जाना। कैप्सूल में मदर सेल होती है, मदर सेल डिवाइड होती है, डिवाइड होने के बाद स्पोर बनाती है, स्पोर्स जो है डिस्पर्स होते हैं और उसके बाद जमीन में गिर के गैमेटोफाइट बनाते हैं, ठीक है। देखो लिखा हुआ है, then produces haploid spore, haploid spore free living and they will develop into the gametophyte. इतनी बात आपको क्लियर हो गई, बंद, कोई टेंशन नहीं। अब इनका हम लोग देखेंगे एक लाइफ साइकिल। आ जाओ, देखो ध्यान से देखना, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा। देखो अब तो जाइगोट डिवाइड होगा, zygote will differentiated into the foot, seta and capsule, ठीक है। फूट, सीटा और कैप्सूल जो है उसमें कैप्सूल में बहुत सारे स्पोर्स हैं, स्पोर्स आ, सारे स्पोर एक साथ मियोसिस नहीं हो जाएगा सब में स्पोर्स में, ठीक है, कुछ सेल्स में होगा और फिर वो नया गैमेटोफाइट बनाएंगे। यहाँ पर हमने लिवरवर्ट की एक लाइफ साइकिल बना रखी है, आ जाओ देखो कैसे बना रखी है। देखेंगे कहाँ से शुरू करें। Number one step is this. देखिए एंथ्रीडिया, देखिए एंथ्रीडिया कैसा बनाया गया है and this is the archegonia, ठीक है। ध्यान से देखिए आर्किगोनिया एग कैसे लगे हुए हैं, नीचे की ओर ऐसे लगे हुए हैं, ठीक, ऐसे दो उठे हुए हैं, ठीक, ऐसे दो उठे हुए हैं, दो डंडे उठे हुए हैं, एक डंडे के ऊपर लगा हुआ है मेल, दूसरे डंडे के ऊपर लगा हुआ है फीमेल। अब यहाँ से एंथ्रीडिया जो है वो क्या बनाएगा, स्पर्म सेल। पानी के माध्यम से स्पर्म सेल तैरते तैरती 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 आ जाएंगी आर्किगोनिया के पास, दोनों फर्टिलाइज कर लेंगी। फर्टिलाइज करने के बाद ये आर्किगोनियम के अंदर क्या बनाएंगी, जाइगोट। जाइगोट जो है माइटोटिकली डिवाइड होगा और क्या बनाएगा, एम्ब्रियो, ठीक है। एम्ब्रियो जो है, एम्ब्रियो जो है बेसिकली किस स्ट्रक्चर के अंदर बन रहा है, कैप्सूल के अंदर बन रहा है, ठीक है। उसके बाद कैप्सूल के अंदर खूब सारा खूब सारा खूब सारा खूब सारा मियोसिस डिवीजन होगा और फिर मियोसिस डिवीजन के बाद कैप्सूल फट जाएगा, स्पोर रिलीज हो जाएंगे। फिर स्पोर का germination of spore and development of young gametophyte, और स्पोर जो है वो यंग गैमेटोफाइट बनाएगा which is the male and female. कुछ भी नहीं है Liverworts में आपने देखा कि बॉडी एकदम चिपकी हुई है। गैमा कप समझा दिया, फ्रेगमेंटेशन समझा दिया, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बिल्कुल वैसा ही है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फीमेल ऐसा लगा हुआ है, तो अगर इसके ऊपर पानी की पतली फिल्म भी रही, ठीक है, तो भी इस पानी की पतली फिल्म से यहाँ से नीचे से आसानी घुसना घुसना नीचे से ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो ये याद रखना कि हमेशा जो फीमेल के जो एग रहते हैं वो ऐसे नीचे लटके हुए रहते हैं, तो पानी के माध्यम से स्पर्म आता है, घप से घुस जाता है, फर्टिलाइज हो जाता है, जाइगोट बना लेता है। जाइगोट में माइटोटिक डिवीजन होता है, एम्ब्रियो बनता है, एम्ब्रियो से बहुत सारे स्पोर्स बनते हैं, ठीक है, और स्पोर्स जो है वो फटता है। पर ये कहानी जो है जो आपका एम्ब्रियो लगा है किसके ऊपर लगा है? ये लगा है किसी गैमेटोफाइट के ऊपर, क्योंकि जब तक एम्ब्रियो स्पोरोफाइट में या एक डेवलप्ड कैप्सूल में कन्वर्ट नहीं हो जाता, हम उसे आ, मतलब हम उसे क्या, जब तक तो कैप्सूल फटेगा स्पोर रिलीज होंगे, वो गैमेटोफाइट पे लगा हुआ रहेगा। तो हमेशा sporophyte will dependent on the gametophyte, but उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हमेशा याद रखिए कि स्पोरोफाइट का भी अस्तित्व है। तो आर्किगोनियोफोर ऊपर लगे हैं, एंथ्रीडियोफोर ऊपर लगे हैं, ठीक है, और गैमा कप भी आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये हुआ Liverworts के बारे में। अब हम लोग शुरू करने वाले हैं Mosses के बारे में। पर मॉस शुरू करने से पहले लिवरवर्ट के हम दो एग्जाम्पल्स के बारे में आज बात करेंगे। एक है रिक्सिया, ठीक है, जो रिक्शा चलाए, और एक है मार्केंशिया जो मार के आए, ठीक है। तो एक है रिक्शिया और एक है मार्केंशिया, ये दो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जो कि Liverworts के अंदर आते हैं, ठीक है। रिक्शिया एंड द मार्केंशिया बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, एग्जाम में इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। सेक्स ऑर्गन्स के बारे में मैं पहले आपको बता दूं, रिक्शिया मार्केंशिया मैंने क्यों बताया इसमें। देखिए सेक्स ऑर्गन्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो ये जो इनके जो सेक्स ऑर्गन है वो मोनोशियस भी हो सकते हैं, ठीक है, मोनोशियस भी हो सकते हैं और डायोशियस भी हो सकते हैं, ठीक है, ओके, मोनोशियस भी हो सकते हैं और डायोशियस भी हो सकते हैं, ठीक है। मोनोशियस का मतलब क्या होता है कि सेक्स ऑर्गन अलग-अलग भी हो सकते हैं और सेक्स ऑर्गन एक ही बॉडी में भी पाए जा सकते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है आपको क्या बोल रही हूँ मैं? कि हो सकता है कि सेक्स ऑर्गन अलग-अलग हो, हो सकता है कि एक ही बॉडी में हो। एक ही बॉडी का मतलब ये है कि ऐसा नहीं होगा कि एक ही जगह पर उग रहे हों भैया, ऐसा है कि एंथ्रीडियोफोर, आर्किगोनियोफोर में आर्किगोनिया फीमेल बनेंगे और एंथ्रीडियोफोर में एंथ्रीडिया बनेगा, पर रहेंगे वो एक ही थैलस में, ठीक है ना। उसके बाद आपने देखना है रिक्शिया जो होता है वो होता है मोनोशियस, ठीक है। रिक्शिया क्या होता है? मोनोशियस। यहीं अगर आप मार्केंशिया की बात करेंगे ना तो वो होता है डायोशियस। ये चीज आपने याद रखनी है कि रिक्शिया जो होता है वो होता है मोनोशियस, जबकि मार्केंशिया जो होता है वो होता है डायोशियस। डन, इतनी बात आपको क्लियर हो गई ना, इसमें कोई टेंशन तो नहीं। मार्केंशिया की अगर हम लोग बात करें तो मार्केंशिया का जो स्ट्रक्चर होता है वो डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होता है, डोर्सो वेंट्रली फ्लैट, ठीक है। मार्केंशिया का जो अगर आप लीफ लाइक स्ट्रक्चर देखें तो डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होता है, ठीक है, और बिल्कुल actually it is a structure of Marchantia only, ठीक है। तो ये बिल्कुल एकदम चिपका हुआ रहता है सबस्ट्रेटम से, ठीक है। उसके बाद इसके बहुत सारे एग्जाम्पल भी हैं, जैसे कि पॉरेला, ठीक है, पॉरेला, पॉरेला में ना stem like, stem like and Porella में पोरेला में stem like and leaf like structure होते हैं, ठीक है, आई बात समझ में। रिक्शिया मार्केंशिया में, इवन रिक्शिया में भी, रिक्शिया की जो लीव्स होती है ना बच्चों, वो फ्लैशी होती हैं, उसमें डॉट डॉट दिखाई देते हैं, आ, ये आपको थोड़े से उभरे उभरे दिखाई देंगे, आपको किसी भी पेड़ पौधे के ऊपर लगे हुए दिखाई दे सकते हैं। पोरेला में तो एग्जैक्टली मैं बताऊं तो उसमें आपको लीफी अपीयरेंस दिखाई देंगे, स्टेम लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देगा, but actually it is a moss, ये याद रखना आपको, ठीक है। इसमें कोई टेंशन परेशानी तो नहीं। तो रिक्शिया और मार्केंशिया और पोरेला, ये तीन मैंने आपको एग्जाम्पल बताए, कौन मोनोशियस है, कौन डायोशियस है, किसमें लीफी अपीयरेंस पाया जाएगा, ये सब चीज़ें मैंने आपको क्लियर की। इतनी बात में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बहुत ही इजी चीज़ है, ठीक है। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तुमने कैसे किया, by the fragmentation and gemma formation, ठीक है, ठीक। उसके बाद सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमने एंथ्रीडियोफोर एंड आर्किगोनियोफोर या एंथ्रीडिया आर्किगोनिया या फीमेल एग मेल स्पर्म के थ्रू किया, ठीक है। इसमें कोई टेंशन तो नहीं। इसमें इरेक्ट पोस्चर आपको दिखाई नहीं देगा, वो आपको Mosses में दिखाई देगा, ठीक। चलो आगे बढ़े हम लोग। Now let's start with the mosses. Now predominant कौन सी स्टेज है मॉस की? It is the gametophyte. Predominant stage of the moss is the gametophyte. वैसे भी प्रीडोमिनेंट स्टेज तो गैमेटोफाइट ही है। हम तो ये कह रहे थे ना कि स्पोरोफाइट को हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, उनका भी दबदबा है, ठीक है। समझ में आई बात? नाउ प्लांट बॉडी की बात करते हैं, इनके में लीफी गैमेटोफाइट पाया जाता है, ठीक है। लीफी गैमेटोफाइट स्ट्रक्चर बना होगा शायद, leafy gametophyte, look at this, ठीक है। So this part is the gametophyte, नीचे वाला पार्ट क्या है बच्चों? गैमेटोफाइट, जबकि ऊपर वाला पार्ट क्या है? स्पोरोफाइट, ठीक है। नीचे वाला पार्ट क्या है? गैमेटोफाइट, ऊपर वाला पार्ट क्या है? स्पोरोफाइट। ब्रायोफाइट का यही तो एक जनरल मेन कैरेक्टर है, समझ में आ रही बात? It it is the one of the most important characteristics of the bryophyte बेटा, one of the most important characteristics. ये चीज आपने याद रखनी है कि sporophyte grows over the gametophyte. Gametophyte जो मॉस का होता है उसमें आपको लीफी अपीयरेंस दिखाई देंगे, but exactly they don't have leaves, ठीक है। इतना डिफ्रेंसिएशन इनके में नहीं होता। ये है इनका स्पोरोफाइटिक पार्ट, ये क्या है इनका? स्पोरोफाइटिक पार्ट, ठीक है। तो स्पोरोफाइट के अंदर कैप्सूल होता है, कैप्सूल के ऊपर ढक्कन होता है, कैप्सूल जिस स्ट्रक्चर के अंदर होता है उसे हम क्लैप्ट्रा कहते हैं। पर ऐसा क्लैप्ट्रा आपको लिवरवर्ट में देखने के लिए नहीं मिलेगा। इवन इनके पास इनके कैप्सूल में दांत लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि स्पोर डिस्पर्सल के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, जो कि लिवरवर्ट में नहीं पाए जाते। जो ये बताता है कि लिवरवर्ट जो है वो एक लेस डेवलप ब्रायोफाइट होता है, ठीक है। नाउ आगे बात करते हैं हम लोग, चलिए आगे देखते हैं। तो इनका जो गैमीटोफाइट होता है वो होता है लीफी, पत्ती जैसा दिखाई देता है। इनका जो गे, गैमीटोफाइट है वो मल्टी सेलुलर, not gametophyte, gametophyte के लोअर साइड पे, at the lower side they have multicellular and branched rhizoids, ठीक है। तो राइजॉइड्स दोनों टाइप का हो सकता है, यूनिसेलुलर भी हो सकता है और मल्टीसेलुलर भी हो सकता है। तो इनके पास ऊपर की ओर इनकी बॉडी में लीफी गैमीटोफाइट पाया जाता है, इसके नीचे ये सबस्ट्रेट से एक बाल जैसी संरचना से जुड़े होते हैं जिसका नाम होता है राइजॉइड। इनका राइजॉइड मल्टीसेलुलर होता है। इनकी बॉडी इरेक्ट पोस्चर पे पाई जाती है, इसलिए मॉस को हम थोड़ा सा इरेक्ट देख सकते हैं। मॉस हमको ये बताता है कि इसका डेवलपमेंट, इसके डेवलपमेंट होने से आगे चल के टेरिडोफाइटा में बड़े-बड़े पेड़, पेड़ बनेंगे, ठीक है। और इनमें स्पाइरली अरेंज्ड लीव्स होती हैं। अगर आप ये संरचना देखें, लुक एट दिस स्ट्रक्चर, यहाँ पर आपको स्पाइरली अरेंज्ड लीव्स दिखाई दे रही हैं, मतलब it is like this only, ठीक है, ये ऐसी लीव्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट इज नाउ, अब हम बात करते हैं किसकी, देख ध्यान से देखो, तो इनके पास एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो होता ही है, साथ ही साथ इनके पास सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है, ठीक है। इनके पास एक इंटरमीडिएट स्टेज होती है जिसे आप कहते हैं प्रोटोनीमा। कौन सी स्टेज होती है बच्चों मेरे? प्रोटोनीमा। अब आपने ध्यान से समझना है, इनका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एक प्रोसेस से होता है जिसे आप कहते हैं बडिंग, बडिंग, ठीक, बडिंग। इनका जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो होता है बडिंग। बडिंग में बेसिकली क्या होता है, अब आपने मेरी बात को ध्यान से सुनना है, देखिए क्या होता है। बडिंग में एक प्रोटोनिमा, एक छोटा सा स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है, ओके। उसके बाद सपोज that मैं कैसे बनाऊं exactly, it is a representation, ठीक है। सो सपोज दैट ये, ठीक, देखो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है, स्पोर गिरे नीचे, ठीक, स्पोर बना देते हैं, ओके।
तो स्पोर गिरे नीचे, स्पोर तो हेप्लॉइड ही होते हैं, हेप्लॉइड। स्पोर में क्या हुआ, डेवलपमेंट, और ये बनाया प्राइमरी प्रोटोनिमा, प्राइमरी प्रोटोनिमा, ठीक है, प्राइमरी प्रोटोनिमा। अब प्राइमरी प्रोटोनिमा में छोटे-छोटे बडिंग निकली, छोटी-छोटी बडिंग निकली, और इन्होंने एक पूरा ब्रांच्ड स्ट्रक्चर बनाया। ये देखो, बना रही हूं मैं यहाँ पे, ये देखो, ये ऐसा, ये देखो, ये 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 ये, ठीक है, ये ऐसा बना लेते हैं अपन, ठीक है। What is this? This is the secondary protonema, या सेकेंडरी प्रोटोनिमा बोल दो, या इसको हम गैमीटोफाइट नहीं, या हम इसको डायरेक्ट मॉस बोल देते हैं, ठीक। तो आपने क्या देखा कि इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बडिंग से भी हो सकता है। मेरी बात समझ रहे हो कि, अ, स्पोर गिरे नीचे, ठीक, छोटा सा एक, अ, प्रोटोनिमा बने जिसमें छोटे-छोटे लीफ लाइक स्ट्रक्चर हो, उसमें बड निकलते जाए, निकल निकल कर वो अपने ही बॉडी में ब्रांच बनाते जाए। थोड़े देर के बाद आप देखेंगे कि एक नया मॉस का प्लांट बन गया, ठीक है। आई बात समझ में? नाउ अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भैया एंथ्रीडिया और आर्किगोनिया, पर एंथ्रीडिया एंड आर्किगोनिया जो, जो कि बनते हैं एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम में, ये बनते हैं at the tip of the leafy shoot, ठीक है, मतलब लीफ के ऊपर की ओर ये आपको बने हुए दिखाई देते हैं, ठीक है। सेक्स ऑर्गन जो है वो डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस में प्रोड्यूस हो सकते हैं। आगे की ओर बढ़े हम लोग, देखो ये बना हुआ है ना वैसे जैसे मैंने बनाया था अभी, तो आपको दिखाई दे रहा है एंथ्रीडियल ब्रांच, एंथ्रीडियल ब्रांच यहाँ पर एंथ्रीडिया बना होगा, आर्किगोनियल ब्रांच यहाँ पर आर्किगोनियम बने होंगे, मतलब टिप पर बने होते हैं पर ब्रांच अलग-अलग होती है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, फ्यूजन ऑफ द गैमीट्स। हमें भैया अगर गैमीट प्रोड्यूस करना है मेरे बच्चों, पानी चाहिए, बिना पानी के मॉस का रिप्रोडक्शन पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है, बिना पानी के रिप्रोडक्शन नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा मुझे बोलो, उसके बाद जाइगोट फॉर्मेशन होगा। जाइगोट किस में कन्वर्ट होगा बोलो, एम्ब्रियो में, ठीक है, एम्ब्रियो में। उसके बाद जो है एम्ब्रियो किस में कन्वर्ट होगा, स्पोरोफाइट में, ठीक है। स्पोरोफाइट का डेवलपमेंट किस में होगा, फूट सीटा एंड कैप्सूल में। कैप्सूल किससे बना है, जाइगोट से, ठीक है। स्पोर जो है स्पोरोफाइट, ठीक है, स्पोरोफाइट के अंदर क्या बनते हैं, स्पोरोफाइट के अंदर स्पोर बनता है, ठीक है। स्पोर जो है जर्मिनेट होता है, जर्मिनेट या एम्ब्रियो के बाद मैं यहाँ पे स्पोरोफाइट एग्जैक्टली नहीं लिखूंगी, मैं लिखूंगी एम्ब्रियो के बाद बनेगा फूट, सीटा, कैप्सूल, ठीक है। कैप्सूल में क्या होती है भैया मेरे? स्पोर मदर सेल। कैप्सूल में क्या होती है? Spore mother cell. Spore mother cell divide होकर क्या बनाती है? स्पोर। स्पोर में क्या होता है? जर्मिनेशन। जर्मिनेशन होता है तो क्या बनता है? जर्मिनेशन होता है तो सबसे पहले एक स्ट्रक्चर बनता है जिसे हम कहते हैं प्रोटोनिमा। क्या कहते हैं इसे हम? प्रोटोनिमा। प्रोटोनिमा जो है वो जर्मिनेट होता है और बनाता है गैमीटोफाइट। क्या बनाता है? गैमीटोफाइट। ऐसा कोई स्ट्रक्चर आपने प्रोटोनिमा वाला नहीं देखा है in the that, that what liverwort में, ठीक है। Vegetative reproduction, fragmentation and budding in the secondary protonema, जो भी मैंने आपको समझाया था, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग। Now this is the life cycle of the moss. This is the life cycle of the moss. Listen to me very carefully. Hmm, देखिएगा। <coughs> चलो, तो ये एक किसका डायग्राम है? ये एक ब्रायोफाइट का डायग्राम है, वो भी मॉस का। लीफी अपीयरेंस दिखाई दे रहा है। और आपने अभी थोड़ी देर पहले ही ये पढ़ा था कि जो मेल होता है उसके टिप पर, लीफ के टिप पर होते हैं उसके एंथ्रीडिया, ठीक है, और फीमेल में दूसरी ब्रांच पे टिप पर होते हैं आर्किगोनिया, ठीक है। तो एंथ्रीडियम थोड़ा मैग्नीफाई कर दिया, एंथ्रीडियम क्या निकाल रहे हैं? स्पोर। ऐसे ही आर्किगोनियम क्या निकाल रहे हैं? एग। अब ये स्पर्म जो है उड़ते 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 आया और यहाँ से घुस गया। घुसने के बाद इसने क्या बनाया? जाइगोट। जाइगोट, ठीक है। जाइगोट बड़ा हुआ, जाइगोट एम्ब्रियो में कन्वर्ट हुआ, जाइगोट बड़ा हुआ, इनलार्जिंग द आर्क स्पोर बड़ा हुआ, ठीक है। ये कहानी किसके अंदर हो रही है? फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर हो रही है, ठीक है। उसके बाद आपका जो जाइगोट है वो बड़ा हुआ, बड़ा हुआ, बड़ा हुआ, बड़ा होता गया, ठीक, इतना बड़ा हो गया। देन ये डिफरेंशिएट किस में हो गया? कैप्सूल, सीटा और फुट में, ठीक है। तो ये हमारा गैमेटोफाइट ही है, उसके ऊपर किसका डेवलपमेंट हो गया? स्पोरोफाइट का। अब कैप्सूल के ऊपर एक स्ट्रक्चर होता है कैलेप्ट्रा, उसके ऊपर ढक्कन होता है दैट कॉल्ड एज ओपरकुलम। अब कैलेप्ट्रा इज अ दांत like structure which will open, ठीक है। जैसे ही ओपन होगा the spore will came out, ठीक है, क्योंकि स्पोरोफाइट है स्ट्रक्चर, स्पोरोफाइट में that sporangium is a structure, this is the sporangium जिसके अंदर स्पोर बनते जा रहे हैं by the process of meiosis, ठीक है। बहुत सारे स्पोर हमने मियोसिस से बनाए, स्पोर जो है वो जमीन में गिरे, wind is the medium of the dispersal, germinate हुआ और फिर एक नया लीफी गैमेटोफाइट बना। तो कुल मिला के आपको ये समझना है कि गैमेटोफाइट जरूरी नहीं है कि एक ही प्लांट में हो, हो सकता है ये स्पोर उड़कर किसी दूसरे प्लांट के गैमेटोफाइट में चला जाए, पर पानी चाहिए, ठीक है। नाउ तो इसमें मेल और फीमेल एक में हो सकते हैं, जैसे कि बहुत सारे मैंने एग्जाम्पल बताए ये मोनोशियस और डायोशियस के। नाउ अच्छा, ये आपको समझ में आया, तो ये याद रखना है कि स्पोरेंजियम में स्पोर बनते हैं by the process of meiosis. The sporangium will burst out which is present inside the capsule, capsule present, uh, into the uh, into the sporophyte, ठीक है। सो ये हुआ मॉस का life cycle. This is the moss का लाइफ साइकिल। मॉस के एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, ध्यान से देखिए, पॉलीट्राइकम एंड स्फैग्नम, ठीक है। This is the Polytrichum. अब देखिए लीफी लाइक अपीयरेंस दिखाई दे रहा है and this is the sphagnum. इसमें भी आपको कुछ उभरी हुई संरचनाएं दिखाई दे रही हैं। तो ये हुआ Mosses के बारे में, ये आपको इतनी बात समझ में आई। अब हम लोग डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ bryophytes. तो ये है example of the mosses. We have completed the bryophyta. Now the most important part is the importance of the bryophyta. ये क्या है, मतलब ये क्या है तो हम जान गए ना, amphibians of the plant kingdom, पर इसके बहुत सारे इंपॉर्टेंस है भैया, ये भी जानना बहुत ज़रूरी होता है। सबसे पहले, सॉइल, uh, सबसे पहले इसका इंपॉर्टेंस ये है कि ये प्रिवेंशन करते हैं सॉइल इरोजन का, ठीक है, प्रिवेंशन ऑफ सॉइल इरोजन, ठीक है। तो ये सबसे पहला काम क्या करते हैं कि सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करते हैं, ठीक है। कैसे प्रिवेंट करते हैं, देखो जहां पर ना बहुत ज़्यादा बारिश होती हो, बहुत ज़्यादा बारिश होती हो, तो ऐसे में क्या होता है, जो, अ, दैट, आपका जो मिट्टी रहती है वो बह बह के चली जाती है। अब अगर कोई ब्रायोफाइट गीली मिट्टी पर या मिट्टी पर उगा हुआ होगा, अगर कोई ब्रायोफाइट मिट्टी पर उगा हुआ होगा बेटा, तो वो क्या करेगा कि मिट्टी को बांध के रखेगा। गिराते रहो बारिश, गिराते रहो बारिश, बारिश गिराते जाओगे, गिराते जाओगे, गिराते जाओगे, तो मिट्टी कभी बहेगी नहीं, क्योंकि मिट्टी के ऊपर क्या उग रखा है, ब्रायोफाइट। तो ब्रायोफाइट ने मिट्टी को अच्छे से पकड़ के रखा है, तो मिट्टी कहीं जा ही नहीं सकती है। तो it prevent the soil erosion, ठीक है। कैसे इसे प्रिवेंट करता है, बाय ब्लैक कलर से लिखती हूँ, ठीक है। तो by the formation of a mat into the earth. समझ में आई बात कि ये क्या करते हैं, सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करते हैं, क्योंकि ये मिट्टी के ऊपर एक मैट लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। इस मैट लाइक स्ट्रक्चर पर पानी बहाते जाओ, बहाते जाओ, बहाते जाओ, पानी रुक जाएगा। क्योंकि अगर आपके ऊपर भी कोई इधर से इधर पानी डाले, पानी आपके ऊपर डाले, तो पानी इधर से इधर नहीं आ पाएगा, क्योंकि पानी यहीं पर रुकेगा। तो ये क्या करते हैं, पानी को होल्ड करने का काम करते हैं। They have very high holding capacity of the water. Now दूसरा मैं आपको क्या बताती हूँ, ध्यान से समझें आप। दूसरा मैं आपको बताती हूँ सॉइल फॉर्मेशन।
Soil formation. अगर किसी पत्थर के ऊपर, अगर किसी पत्थर के ऊपर bryophytes उगे हुए हैं तो bryophytes क्या करते हैं, धीरे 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 धीरे, मतलब एकदम हजारों सालों तक धीरे धीरे उस पत्थर को, अब वो क्या करते हैं, अपनी ग्रोथ करते हैं, तो वो अपनी ग्रोथ करते जाएंगे करते जाएंगे, तो क्या होगा कि जो रॉक्स होंगे वो धीरे धीरे फैलेंगे, धीरे धीरे फैलेंगे, तो कुछ कण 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 धीरे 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 टूटेंगे, तो ग्रोथ करते जाते हैं और वो करते हैं सक्सेशन ऑफ रॉक। क्या करते हैं वो, सक्सेशन ऑफ रॉक। ठीक है, सक्सेशन ऑफ रॉक का मतलब समझ में आया आपको क्या है कि ये पत्थरों के ऊपर पूरे मैट जैसे बने रहते हैं और धीरे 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 पत्थरों को ना छाटते जाते, छाटते जाते, छाटते जाते, छाटते मतलब काटते जाते हैं और उनके रेशे दर रेशे दर रेशे दर निकालते जाते हैं। पूरी जो आपको पता है कि जो मॉस होते हैं इनके पास बहुत हाई एबिलिटी होती है। इवन जो लाइकन्स होते हैं, एल्गी और फंगस का एसोसिएशन, वो भी एक बहुत बड़ा ही एग्जाम्पल होता है रॉक सक्सेशन का। bryophytes भी जो है इसका एक एग्जाम्पल हो सकते हैं। ये सब लोग क्या करते हैं, पत्थरों के ऊपर ग्रो हो जाते हैं और फिर क्या कहते हैं, धीरे धीरे पत्थरों को काटते हैं और काट काट के काट काट के काट काट के काट काट के क्या करते हैं, सॉइल बनाने का काम करते हैं। जैसे कि इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ, स्फैग्नम। स्फैग्नम की एक स्पीशीज है, स्पीशीज का नाम मैं नहीं बता रही हूँ, स्फैग्नम, स्फैग्नम, ठीक है। स्फैग्नम हमने पढ़ा अभी, मॉस होता है ये, इसे हम बॉग मॉस कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों मेरे, इसे हम कहते हैं बॉग मॉस, बैग मॉस नहीं, ठीक है, बैग रख लिए, no, it is called as bog moss. पता है आपको क्या करता है ये, आ, आ, समझना, it will fill the pond, fill the pond and lakes, lakes with soil. कैसे हुआ अब समझना। आपने देखा होगा कि हमेशा तालाब के नीचे और बड़े-बड़े झीलों के नीचे मिट्टी भरी रहती है। एक्चुअली ये जो ब्रायोफाइट होते हैं ना, नीचे ग्रो होकर उनके नीचे जो पत्थर होते हैं ना, उनको मिट्टी में बनाते जाते हैं, वही काटते जाते हैं पत्थरों को, काटते जाएंगे काटते जाएंगे काटते जाएंगे तो मिट्टी बनती जाएगी। समझ में आई बात? तो पहला सॉइल इरोजन को पानी पकड़ भी सकते हैं, पत्थरों को काट सकते हैं, सॉइल बना सकते हैं। स्फैग्नम एग्जाम्पल बताया मैंने। तीसरा एक आ, मैं आपको बताती हूँ, वाटर रिटेंशन कैपेसिटी, या मैं यहाँ पर लिखना चाहूंगी ग्रेट वर्ड जो मैं बताना चाहूंगी, ग्रेट वाटर रिटेंशन Great water retention capacity, ठीक है। They have very high, very very great capacity to hold the water. Now अब मान लो कि किसी माली ने पूरे पूरे बागान को काट डाला, समझ में आई बात, पूरे बागान को काट डाला। अब अगर उसमें पानी गिरेगा तो मिट्टी थोड़े समय तक ही सोखेगी, फिर उसके बाद रेनफॉल होगा, सॉइल इरोजन शुरू हो जाएगा, सारी मिट्टी बह के चली जाएगी। तो स-, जो ब-, आपका, अ, ब-, ब-, क्या कहते हैं उसको, गार्डनर, जो गार्डनर होता है वो उसके ऊपर स्फैग्नम उगा देता है। क्या उगा देता है? Sphagnum. Sphagnum is a very important moss, ठीक है। तो स्फैग्नम उगा देता है, ठीक है, which hold the water, which hold the water very very efficiently, ठीक है। अ, जैसे आपका कॉटन होता है, ठीक है, अ, इसको हम कॉटन मॉस भी इसीलिए कहते हैं। जैसे कि कुछ, अ, खून निकल रहा है तो आप उसके ऊपर कॉटन रख दो, कॉटन रख दोगे तो क्या होगा, वो पूरा खून सोख लेगा ना, वैसे ही ये भी होता है। इसको क्या करो आप, अ, या फिर ऐसे कर दो कि प्लांट लगाया, साथ साथ थोड़ा इसको भी लगा दो साइड साइड में, तो जितना भी पानी आएगा ना वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, दैट, अ, पानी एब्जॉर्ब हो जाएगा। और पानी एक बार सॉइल रोक ली पानी तो फिर तो कोई टेंशन नहीं, नहीं फिर तो पौधों को आसानी से देते जाओ देते जाओ देते जाओ देते जाओ, ठीक है। नाउ थर्ड में ये हो गया थर्ड। नाउ फोर्थ के बारे में मैं आपको बताती हूँ ये क्या है बच्चों, ध्यान से देखो। Now forms the peat, formation of peat, formation of peat. Now अब ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट है। दे, अ, ये, कुछ जो Mosses होते हैं वो मार्शेस में ग्रो होते हैं, ठीक है, ओके। अब क्या होता है कि जो डेड पार्ट रहता है, देखिए मैं देखिए आपको दिखाती हूँ, डेड Mosses, डेड जो Mosses होते हैं मार्शेस में, उनमें क्या हो जाए, फॉसिलाइजेशन। क्या हो जाए बच्चों, फॉसिलाइजेशन। अगर उनमें फॉसिलाइजेशन हो जाएगा तो क्या होगा बताइए, ठीक है, बताइए जल्दी से क्या होगा। फॉसिलाइजेशन हो जाएगा तो उनके ऊपर, हम्म, का क्या कहते हैं उसको, जब अपन वो कार्बन डेटिंग वगैरह करते हैं, इसे कहते हैं कार्बोनाइज्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों ये, कार्बोनाइज्ड, ठीक है। फॉसिल्स तो यही होते हैं कि उसमें कार्बन जो है, कार्बन का अमाउंट बढ़ता जाता बढ़ता जाता बढ़ता जाता है, फॉसिलाइज हो गया, कार्बोनाइज्ड हो गया। उसके बाद, अ, कुछ समय के बाद ये वाले जो मॉस होंगे वो किस में कन्वर्ट हो जाएँगे, एकदम सॉलिड, सॉलिड हो जाएँगे। सॉलिड होने के बाद इन्हें आप कहते हैं पीट। क्या कहते हैं भैया इन्हें हम, पीट। समझ में आई बात, ठीक है, इसे आप क्या कहते हैं, पीट। ओके, नाउ उसके बाद आप इसे कट कर लो, इसे क्या कर लो, कट, ठीक। और अगर इसको आपने कट कर लिया तो इसे आप एज अ रॉक यूज कर सकते हो, एज अ रॉक। फिर से समझें, देखिए बहुत सा, आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसी जगह रहती है जहाँ पर काले रंग का पूरा मैट ही मैट, पूरे पत्थर ही पत्थर आपको दिखाई देते हैं। एक्चुअली व्हाट इज दिस कि बहुत समय पहले यहाँ पर मॉस उगते रहे होंगे। समझ में आई बात? बहुत समय पहले यहाँ पर क्या उगते रहे होंगे मेरे बच्चों? यहाँ पर उगते रहे होंगे मॉसेस। क्या उगते रहे होंगे? मॉसेस। पर समय के साथ जैसे जैसे एजिंग बढ़ी, क्या बढ़ी बच्चों मेरे? एजिंग बढ़ी, मतलब समय बीता तो, अ, मॉसेस डेड हो गए। जब मॉसेस डेड हो गए तो इनके ऊपर धीरे धीरे पत्थर आने लगे, फॉसिलाइजेशन होने लगा इनका, कार्बोनाइजेशन होने लगा इनका, पत्थर होने लगे। तो धीरे धीरे ये जो मॉस होते हैं एकदम हार्ड स्टोन लाइक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो गए, जिसे आप कहते हैं पीट। पीट का इस्तेमाल जो है उसको हम एज अ रॉक भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पीट का इस्तेमाल हम लोग एज अ मैन्योर भी कर सकते हैं। एज अ मैन्योर कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, देखो कैसे। अल्टीमेटली था तो ये ब्रायोफाइट ही, इसमें न्यूट्रिशियस वैल्यू तो थी ही, ऊपर से इसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी पाई जाती है, सॉइल इरोजन से ये बचाते भी हैं। तो इस पीट को हम पीस लेते हैं, मैन्योर में मिलाकर अपने लिए खेतीबाड़ी में यूज करते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया। ऐसे ही बहुत सारे Mosses जैसे पॉलीट्राइकम, बहुत सारे Mosses ऐसे होते हैं जिनको, अ, डिजीज़ को क्योर करने के लिए भी किया जाता है, जैसे पॉलीट्राइकम को किडनी की डिजीज़ क्योर करने के लिए किया जाता है। बहुत सारे Mosses को खाया भी जाता है। पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि Mosses को खाना is not a very good habit. Mosses को आपको नहीं खाना चाहिए क्योंकि Mosses जो होते हैं ये इरिटेंट होते हैं एक टाइप के, ये आपकी बॉडी को इरिटेट करते हैं, ये आपकी बॉडी को परेशान करते हैं, इससे आपको एलर्जीज भी हो सकती है। इसलिए बहुत सारे ब्रायोफाइट, बहुत सारे क्या bryophytes को जनरली हम नहीं खाते, पर बहुत सारे लोग इसको खाने में इस्तेमाल करते हैं, पर देखना पड़ेगा कि एलर्जी होती है नहीं होती। तो यूज़ क्या क्या बताया, इंपॉर्टेंस, सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करता है, सॉइल फॉर्मेशन करता है, ग्रेट वाटर रिटेंशन कैपेसिटी है, इसे हम, अ, वूल ब्रायोफाइट कहते भी हैं, और पीट का इस्तेमाल करते हैं, डिजीज़ को क्योर करता है, एज अ फूड भी इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई। नाउ तो ये हुआ bryophytes के बारे में। What we have learned in this class बच्चों, we have learned the liverwort and the mosses, life cycle and the, of the liverwort and mosses, structure of the liverwort and, uh, reproduction of the liverworts, ठीक है, sporophyte, gametophyte and the life cycle and the importance of the bryophyte. So this is all about the bryophyte. We have completed the bryophyte. In the next class I will tell you about the NCERT, क्या लिखा है NCERT में ब्रायोफाइट के उसके बारे में। तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you.